नमस्कार, Prime Tv में आपका स्वागत है। मैं हूँ आपके साथ शिखा मेहरोत्रा। रुक करते हैं खबरों की ओर। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का 17 सितंबर यानी आज इकहत्तरवां जन्मदिन है। इस मौके पर उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने पीएम मोदी को बधाई दी। उधर कर्नाटक के पूर्व सीएम एचडी कुमार स्वामी ने भी पीएम मोदी की लंबी उम्र की कामना की है। वहीं सीएम योगी ने कहा, अंत्योदय से आत्मनिर्भर भारत की संकल्पना को साकार कर रहे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को जन्मदिन की शुभकामनाएँ। प्रभु श्री राम की कृपा से आपको दीर्घायु और उत्तम स्वास्थ्य की प्राप्ति हो। आजीवन में माँ भारती की सेवा का परम सौभाग्य आपको प्राप्त होता रहे। कर्नाटक के पूर्व सीएम एचडी कुमार स्वामी ने कहा, मैं हमारे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के जन्मदिन के अवसर पर हार्दिक बधाई देता हूँ। मैं ईश्वर से प्रार्थना करता हूँ कि उन्हें राष्ट्र की सेवा करते रहने के लिए अधिक ऊर्जा, प्रेरणा और स्वास्थ्य प्रदान करें। पीएम मोदी के इकहत्तरवें जन्मदिन की पूर्व संध्या पर वाराणसी में लोगों ने मिट्टी के दिए जलाए और इकहत्तर किलो के लड्डू का भोग लगाकर प्रसाद भी बांटा। तो पीएम मोदी का आज जन्मदिन है। कई राज्यों के मुख्यमंत्री पीएम मोदी को बधाई दे रहे हैं। वहीं पूर्व संध्या में भी पीएम मोदी के जन्मोत्सव की तैयारी शुरू हो गई। वाराणसी में जो संसदीय क्षेत्र है पीएम मोदी का, वहाँ पे लोगों ने प्रसाद भोग लगाया, जिसमें इकहत्तर किलो लड्डू का भोग लगाया गया और लोगों में प्रसाद भी बांटा गया। पीएम मोदी के लिए उनकी अच्छी स्वास्थ्य और कामना के लिए दिए भी जलाए गए वाराणसी में। तो एक त्योहार की तरह मनाया जा रहा है पीएम मोदी का जन्मदिन। आज कई राज्यों के मुख्यमंत्री उन्हें बधाई दे रहे हैं, कई नेता भी, और अभी दिन की शुरुआत हुई है और साथ ही साथ कई सितारे भी इसमें नजर आएँगे जो कि प्रधानमंत्री को शुभकामनाएँ देते नजर आएँगे। तो आज पूरे दिन प्रधानमंत्री के लिए शुभकामनाओं का तांता लगा रहेगा और इकहत्तरवां जन्मदिन मना रहे हैं प्रधानमंत्री और आज बीजेपी कई कार्यक्रम करने वाली है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के जन्म दिवस पर भाजपा शुक्रवार यानी कि आज से सेवा और समर्पण अभियान शुरू कर रही है। इसके तहत भाजपा का चिकित्सा प्रकोष्ठ 17 से 20 सितंबर तक स्वास्थ्य परीक्षण शिविर का आयोजन करेगा। युवा मोर्चा के कार्यकर्ता रक्तदान शिविर, जबकि अनुसूचित मोर्चा के कार्यकर्ता गरीब बस्तियों में फल और सब्जी साथ ही जरूरी सामानों का वितरण करेंगे। पिछड़ा वर्ग के कार्यकर्ता अनाथालय और वृद्ध आश्रम में जाकर फल वितरण और अन्य सेवा कार्य करेंगे। वहीं सेवा और समर्पण अभियान के अंतर्गत किसान मोर्चा द्वारा किसान सम्मान दिवस का आयोजन करते हुए इकहत्तर किसानों और इकहत्तर जवानों को सम्मानित किया जाएगा। साथ ही महिला मोर्चा कोरोना काल में सेवा कार्य करने वाली इकहत्तर महिलाओं को सम्मानित करेगा। पीएम मोदी के जन्मदिन के मौके पर आज सरकार की ओर से दो करोड़ लोगों को वैक्सीन लगाने का भी लक्ष्य रखा गया है। साथ ही सात अक्टूबर को पीएम मोदी के जन सेवा के दो दशक पूरे हो रहे हैं, इसलिए बीजेपी की ओर से बीस दिन बीस दिन का सेवा और समर्पण अभियान चलाया जा रहा है। पीएम मोदी के और सीएम पद पे रहते हुए सात अक्टूबर को बीस साल पूरे हो रहे हैं और इसी वजह से ये 20 दिनों का कार्यक्रम चलेगा। साथ ही 7 अक्टूबर 2001 को नरेंद्र मोदी पहली बार गुजरात के सीएम पद की शपथ ली थी, तो तब से मोदी लगातार संवैधानिक पद पर बने हुए हैं। पीएम मोदी के जन्मदिन पर आज बीजेपी कार्यकर्ता देश भर में एक विशेष अभियान चलाकर ज्यादा से ज्यादा लोगों को कोरोना रोधी टीके के लिए प्रेरित करेंगे, ताकि एक दिन में टीकाकरण के सभी पुराने रिकॉर्ड पीछे छूट जाएं। प्रधानमंत्री के जन्मदिन पर देश भर के पार्टी के बूथ स्तर के कार्यकर्ता टीकाकरण में लोगों की मदद करेंगे। तो आज ज्यादा से ज्यादा टीकाकरण कर नए रिकॉर्ड बनाने की तैयारी में है बीजेपी। आज पीएम मोदी का जन्मदिन है, इसलिए खासा तैयारियां की गई हैं। साथ ही सेवा और समर्पण अभियान भी चलाया जा रहा है पीएम मोदी के जन्मदिवस पर, जिसे बीजेपी के कई कार्यकर्ता अलग-अलग कामों को करते हुए दिखाई देंगे। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के जन्मदिन पर आज से ही सेवा और समर्पण अभियान की शुरुआत हो रही है। इसके तहत भाजपा का चिकित्सा प्रकोष्ठ 17 से 20 सितंबर तक स्वास्थ्य परीक्षण शिविर का आयोजन करेगा, जिसमें लोगों को जरूरी सामान भी मुहैया कराया जाएगा, साथ ही टीकाकरण के लिए प्रेरित भी किया जाएगा, ताकि जिन लोगों का अभी तक टीकाकरण नहीं हुआ है या कोई दिक्कत सामने आ रही है या फिर लोग टीका नहीं लगवा रहे हैं या फिर किसी भी तरह की कोई दिक्कत है तो उसके लिए सुविधाएं मुहैया कराई जाएंगी। और आज ज्यादा से ज्यादा लोगों का टीकाकरण कराने का लक्ष्य भी रखा गया है। वहीं युवा मोर्चा के कार्यकर्ता रक्तदान शिविर और जबकि अनुसूचित मोर्चा के कार्यकर्ता गरीब बस्तियों में फल और जरूरी सामानों का वितरण भी करेंगे। तो आज अच्छे कामों का दिन बताया जा रहा है। बीजेपी आज कई दान पुण्य करने वाली है, रक्तदान भी करने वाली है और जरूरतमंदों की ज्यादा से ज्यादा मदद करने की कोशिश में लगी है बीजेपी। साथ ही पिछड़ा वर्ग कार्यकर्ता अनाथालय और वृद्धाश्रम में भी जाकर फल वितरण करेंगे। यानी कोई ऐसा स्थान नहीं होगा जहां पे बीजेपी आज सेवा और समर्पण का कार्य ना कर रही हो। तो वृद्धाश्रम हो या फिर अनाथालय हो, जरूरी चीजों को मुहैया कराना हो या फिर जरूरतमंदों की जरूरत को पूरा करना हो, तो आज पीएम मोदी के इकहत्तरवें जन्मदिन के अवसर पर बीजेपी खास कार्यक्रम कर रही है, जिससे लोगों को फायदा पहुँचाने के लिए, लाभ पहुँचाने की पूरी कोशिश करेगी, मदद करने की आम जनता की पूरी कोशिश करेगी आज बीजेपी। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का आज इकहत्तरवां जन्मदिन है। इस मौके पर बीजेपी आज से अगले 20 दिनों तक सेवा और समर्पण अभियान चलाएगी। वहीं इसके विरोध में यूथ कांग्रेस बेरोजगारी दिवस मनाएगी। कांग्रेस की युवा इकाई ने आज पीएम मोदी के जन्मदिन के अवसर पर राष्ट्रीय बेरोजगारी दिवस मनाएगी। भारतीय युवा कांग्रेस द्वारा जारी एक बयान में कहा गया है कि राष्ट्रीय बेरोजगारी दिवस के तहत देश भर में संगठन द्वारा कई तरह के कार्यक्रम आयोजित किए जाएँगे। युवा कांग्रेस के राष्ट्रीय अध्यक्ष श्रीनिवास बीवी ने कहा कि मोदी सरकार दो करोड़ रोजगार हर साल देने के बड़े-बड़े वादे कर सत्ता में आई थी, पर आज केंद्र सरकार रोजगार के मुद्दे पर पूरी तरह मौन है। देश में एक साल में बेरोजगारी दर 2.4 प्रतिशत से बढ़कर 10.3 प्रतिशत हो गई है। सरकार युवाओं को रोजगार देने में विफल रही है। तो जहाँ एक तरफ बीजेपी आज पीएम मोदी के जन्मदिन के अवसर पर सेवा और समर्पण अभियान चलाएगी, तो वहीं इसके विरोध में कांग्रेस, युवा कांग्रेस बेरोजगारी दिवस मनाएगी। साथ ही बीजेपी पर निशाना भी साधा जाएगा। जिस तरह से बेरोजगारी दर बढ़ी है उसको लेकर बीजेपी पर निशाना साधते हुए कांग्रेस ये कार्यक्रम का आयोजन कर रही है। यूथ कांग्रेस आज बेरोजगारी दिवस मनाएगी। पीएम के जन्मदिन पर राष्ट्रीय बेरोजगारी दिवस मनाया जाएगा। पंजाब की मुख्य विपक्षी पार्टी आप केंद्र के तीन कृषि कानूनों के लागू होने के एक साल पूरा होने पर आज काला दिवस मनाएगी। आम आदमी पार्टी कृषि कानूनों के खिलाफ चल रहे आंदोलन के आंदोलन के दौरान जान गंवाने वाले किसानों को श्रद्धांजलि देने के लिए राज्य भर में कैंडल मार्च भी निकालेगी। यहाँ एक बयान में आम आदमी पार्टी के विधायक कुलतार सिंह संधवान ने कहा कि देश भर में काले कृषि कानूनों के खिलाफ किसानों में रोष व्याप्त है। उन्होंने कहा कि इन कृषि कानूनों के खिलाफ किसान पिछले कई महीनों से प्रदर्शन कर रहे हैं। विधायक ने कहा कि 17 सितंबर 2020 को संसद में तीन काले कृषि विधेयक पारित हुए, इसलिए 17 सितंबर को काला दिवस के रूप में मनाया जा रहा है। शिरोमणि अकाली दल भी 17 सितंबर को काला दिवस के रूप में मनाएगा। इसके अलावा शियत कार्यकर्ता ने दिल्ली में गुरुद्वारा रकाबगंज में रकाबगंज से सांसद तक संसद भवन तक मार्च निकालने की योजना बनाई है। साथ ही भारतीय किसान यूनियन बीते कई महीनों से दिल्ली से लगे हुए गाजीपुर बॉर्डर पर धरने पर बैठे हैं। भारतीय किसान यूनियन की अगुवाई में किसान लगातार विरोध प्रदर्शन कर रहे हैं। इस पूरे विरोध प्रदर्शन में भारतीय किसान यूनियन के प्रवक्ता राकेश टिकैत की बड़ी भूमिका है।
मुंबई में शुक्रवार सुबह एक निर्माणाधीन फ्लाईओवर का एक हिस्सा गिर गया। इस हादसे में तेरह मजदूरों के जख्मी होने की खबर सामने आई है। सभी को बीएन देसाई अस्पताल में भर्ती कराया गया है। मौके पर पुलिस और फायर ब्रिगेड टीम ने पहुंचकर रेस्क्यू अभियान शुरू किया। मुंबई के बांद्रा कुर्ला कॉम्प्लेक्स में ये फ्लाईओवर बन रहा था। इसका एक हिस्सा शुक्रवार सुबह करीब चार बजकर चालीस मिनट पर गिर गया। हादसे में तेरह मजदूर जख्मी हो गए। डीसीपी मंजूनाथ सिंह ने बताया कि हादसे में कोई भी लापता नहीं है, ना ही किसी मजदूर की जान गई है। यह हादसा किसी वजह से हुआ, इसकी जांच की जा रही है। तो हादसे की बड़ी खबर सामने आई है। बांद्रा कुर्ला कॉम्प्लेक्स में फ्लाईओवर निर्माणाधीन था, जिसका एक बड़ा हिस्सा गिर पड़ा है। हादसे में तेरह मजदूर घायल हुए हैं, लेकिन किसी की मौत नहीं हुई है। इस बात की जानकारी सामने आई है। आपको बता दें कि एक हिस्सा गिरने की वजह से बड़ी संख्या में मजदूर घायल हो गए हैं। करीब चार बजकर चालीस मिनट पर यह हादसा हुआ, जिसमें तेरह मजदूर जख्मी हो गए। वहीं डीसीपी मंजूनाथ सिंघे ने ये जानकारी दी है कि हादसे में कोई भी लापता नहीं है, ना ही किसी मजदूर की जान गई है। यह हादसा किस वजह से हुआ है, इसकी जांच की जा रही है। आजमगढ़ में कहने को तो शासन की तरफ से संक्रामक रोगों से बचाव को लेकर पूरे जिले में साफ सफाई और स्वच्छता को लेकर तमाम प्रकार की योजनाएं और अभियान चल रहे हैं, लेकिन सबसे जरूरी है वहां पर शासन के आदेशों की धज्जियां उड़ रही हैं। आजमगढ़ के मंडलीय चिकित्सा में जगह-जगह कूड़े के ढेर और वार्ड और गलियारों में घूमते कुत्ते, साथ ही व्यवस्था पर सवालिया निशान खड़े कर रहे हैं। आजमगढ़ के मंडलीय चिकित्सा में हमेशा मरीजों की भीड़ रहती है और दिन भर सैकड़ों लोगों का आना जाना लगा रहता है। यहाँ पर आए दिन जनप्रतिनिधियों व अधिकारियों के दौरे होते रहते हैं। कुछ दिन बाद ही आजमगढ़ जनपद में मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ का भी दौरा होना है, जिसकी तैयारियां चारों तरफ होती दिखाई दे रही हैं। लेकिन स्वास्थ्य विभाग मानो इन सब तैयारियों से दूर दिखाई दे रहा है। जिला मुख्यालय पर स्थिति न होने के बाद भी मंडलीय चिकित्सा में जगह-जगह कूड़े दिखाई दे रहे हैं। जैसा कि आप इन तस्वीरों में देख सकते हैं, अस्पताल के अंदर कुत्ता भी दिखाई दे रहा है, गंदगी दिखाई दे रही है, साफ सफाई की कमी साफ तौर पर दिखाई दे रही है, जबकि यहाँ पे बड़े-बड़े नेताओं का आना जाना लगा रहता है, दौरे पर रहते हैं। वहीं आने वाले कुछ दिनों में सीएम योगी भी दौरे पर हैं।
मंडलीय चिकित्सालय में थोड़ी बहुत दुर्व्यवस्था ज़रूर है, उसके लिए हमने भी एक दिन भ्रमण किया था। पाई गई कमियों के लिए उनको निर्देशित किया है कि इसको ठीक शीघ्र शीघ्र ठीक कराएँ। और एक पत्र मंडलीय चिकित्सालय एवं समस्त सामुदायिक स्वास्थ्य प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र के लिए भी लिखा गया है। स्वच्छता एवं डेंगू की रोकथाम के लिए जो उपाय किए जाने हैं उसके लिए इस तरह की गतिविधि अगर कोई कमियाँ कहीं पर प्राप्त होती हैं तो मैं तत्काल उसके लिए दिशा निर्देश एवं उसकी मॉनिटरिंग भी कराऊँगा और जो भी दोषी होंगे उनके लिए कार्रवाई भी की जाएगी।
सर वार्ड में अभी मैं देख के आया हूँ सर कुत्ते आवारा कुत्ते घूम रहे हैं सर उससे क्या कहना सर?
ये संज्ञान ये समाचार आपके माध्यम से भी हमको मालूम हो रहा है। मैं तत्काल इसके बारे में सीएमएस से बात करके उसको देखूँगा कि किस स्तर से कमियाँ हैं कि इस तरह इस तरह की लापरवाही बरती जा रही है।
क्या नाम है आपका?
रवि निषाद।
ये बताइए मंडलीय अस्पताल में साफ़ सफ़ाई की कितनी व्यवस्था है?
व्यवस्था फिफ्टी परसेंट फिफ्टी परसेंट है। और रह गई इसमें क्या बोलते हैं, बाल्टी जो मरीजों के पास रखी जाती है, वो बाल्टी खुद हम लोग को खरीद के लाना पड़ रहा है।
साफ़ सफ़ाई जिला प्रशासन साफ़ सफ़ाई के लिए व्यवस्थाएँ उपलब्ध नहीं करा पा रहा है।
अब भाई उसके लिए प्रशासन, जिला प्रशासन ये कुछ कर सकते हैं, हम लोग क्या कर सकते हैं?
क्या इसमें
आम जनता, गरीब इंसान।
सफ़ाई में कोई कमियाँ जैसे कुत्ते उत्ते घूमना ऐसा कुछ है क्या?
हाँ कुत्ते थोड़ा घूम भी रहे हैं।
क्या चाहेंगे जिला प्रशासन इस पर ध्यान रखे?
हाँ अब प्रशासन से हम क्या कर सकते हैं भाई? हम लोग भाई जनता, हम लोग खुद ही अपने से फुर्सत नहीं मिलता है तो प्रशासन से क्या, प्रशासन को खुद एक बार राउंड लगा कर देख लेना चाहिए क्या इसमें दिक्कत परेशानी है कि नहीं है।
क्या प्रशासन की विभाग चिकित्सा विभाग की परेशानी इसमें सामने आती है कहीं ना कहीं?
हाँ सो क्या बोलते हैं कि प्रशासन के लोग कुछ लोग आए थे।
2022 के चुनाव में अपना दल ने अपनी तैयारियाँ तेज कर दी हैं। अपना दल के भावी प्रत्याशी व राष्ट्रीय स्वाभिमान मंच के राष्ट्रीय अध्यक्ष आर एस पांडे ने गैंगटा और ठाठुआ जैसे कई गांवों में जनसंपर्क किया। जनसंपर्क अभियान के अंतर्गत कई गांवों के विकास का हाल भी जाना, कई गाँव के लोगों की समस्याओं को सुना और उन्हें हर संभव मदद का भरोसा दिलाया। वहीं रोड, स्कूल, हॉस्पिटल, कॉलेज जैसी कई योजनाओं के बारे में चर्चा भी की। आजमगढ़ जिले में देर रात से हो रही बारिश से जनजीवन अस्त व्यस्त हो गया है। इस बारिश से जहाँ लोगों को समस्याओं का सामना करना पड़ रहा है, तो वहीं लगातार हो रही बारिश से बिजली की आपूर्ति भी बाधित हो रही है। रुक रुक कर हो रही बारिश से शहर के कई इलाकों में पेड़ गिरने की खबर आई है, जिससे आवागमन बाधित होने के साथ ही बिजली आपूर्ति भी बाधित हुई है।
भंवरनाथ मंदिर के पास पेड़ गिरने से बिजली में आई फॉल्ट को बिजली विभाग के कर्मचारी 12 घंटे बाद पकड़ सके। वहीं ये बारिश किसानों के लिए वरदान साबित हो रही है। जिले में हो रही बारिश के बारे में कृषि विज्ञान केंद्र के प्रभारी अधिकारी डॉक्टर आर के सिंह का कहना है कि किसानों के लिए निश्चित रूप से वरदान है ये बारिश। लगातार बढ़ रहे तापमान से किसानों के फोन आने लगे थे। मौसम के कारण लगातार धान की फसल में बीमारी बढ़ने लगी थी।
मैं कृषि विज्ञान केंद्र के माध्यम से किसानों को और आपके चैनल के माध्यम से बताना चाहूँगा, यह बरसात किसानों के लिए निश्चित रूप से वरदान है। और जैसा हम लोग देख रहे थे कि धान में बीमारी फैलने लगी थी और काफ़ी फ़ोन हम लोगों के पास आने लगे थे, जो सेंटर पर हमारे वैज्ञानिक काम करते हैं। तो जब फ़ोन हमारे पास आने लगते हैं तो हम लोग समझ जाते हैं कि किसान के खेत फसल में बीमारी लगने लगी है। और उसका एक प्रमुख कारण जो था वो मौसम ही था, क्योंकि तापमान इतना ज़्यादा था, छत्तीस और अड़तीस डिग्री के बीच जब तापमान हो और ह्यूमिडिटी भी ज़्यादा हो तो बीमारी ये बढ़ने लगती है। तो धान में खास करके जो बैक्टीरियल ब्लाइट, जिसको जीवाणु झुलसा कहते हैं, ऊपर से उसकी पत्तियाँ सूखने लगती हैं, धान धीरे धीरे पुआल होने की तरफ बढ़ने लगता है। तो वो जो है वो समस्या अब किसान की दूर हो गई। और ये जो रह रह के बरसात आज दो तीन दिन से लगातार हो रही है तो इससे काफ़ी कुछ बीमारी जो है वो ख़त्म हो जाएगी और धान का जो फसल है वो अच्छा होने के साथ अच्छी उपज की हम लोग कामना करेंगे।
सर और किस फसल के लिए मुफीद रहेगी बारिश?
खरीफ की जो फसलें हैं धान के अलावा तो बाकी मक्का है, तो मक्का जो है चूँकि अब पकने की स्थिति में आ जाता है तो बहुत होता है तो यह कि गिरने लगता है, लेकिन उससे भी नुकसान कम है। हम जो नुकसान देख रहे थे केवल तोरिया की जो फसल होती है जिसको लाहा बोलते हैं, लाही, तो उसकी बुआई करने में किसान भाई को दिक्कत आएगी, क्योंकि पानी ज़्यादा हो जाएगा तो खेत की तैयारी नहीं कर पाएंगे और समय से उसकी बुआई नहीं कर पाएंगे। बाकी जो है ये ये बरसात अगर तोरिया के अलावा देखें तो जो आगामी अक्टूबर के महीने तक हमको नमी मिलती है तो हम समय से रबी फसलों की खास करके जो सरसों है उसकी बुआई में यह नमी हमें काम में आ जाती है और हम बुआई कर ले जाते हैं। तो इस तरह से मतलब फस, हर फसल की मांग अलग अलग होती है। अब समय चूँकि सितंबर का है, कुछ ना कुछ बरसात इसमें होती ही है, तो नुकसान इसको हम ज़्यादा नहीं देखते हैं, ज़्यादातर हम इसको फ़ायदे में ही ले रहे हैं।
तो किसानों के लिए अच्छी खबर साबित हो रही है, जहां तेज बारिश से आम जनता परेशान है। वहीं कृषि विभाग ने बताया है कि आम जनता के लिए ये अच्छी खबर नहीं है, लेकिन किसानों के लिए जरूर अच्छी खबर साबित हो रही है, क्योंकि इससे फसलों को काफी फायदा मिलेगा। जहां बारिश कम और गर्मी ज्यादा होने की वजह से किसानों की फसल पर नकारात्मक असर पड़ रहा था, खराब हो रही थी, उनमें बीमारी आ रही थी, लेकिन अब फसल अच्छी होगी, किसानों को भी इससे राहत मिलेगी। आजमगढ़ जिले में देर रात से हो रही बारिश से जनजीवन अस्त व्यस्त है। कई जगह पर बिजली की भी समस्या देखने को मिली। रुक रुक कर बारिश होने की वजह से कई जगह पर पेड़ गिरे, जिसकी वजह से भी बिजली बाधित हुई है, उसकी सप्लाई में बाधा आई है। लेकिन बिजली विभाग ने बहुत समय लगाया अब इसकी परेशानी ढूँढने के लिए कि कहाँ पर से बिजली गई है या फिर समस्या आई है। लेकिन इन सब तमाम समस्याओं के बीच ये किसानों के लिए अच्छी खबर साबित हो रही है, जहाँ किसानों की फसल को इस बारिश से काफी फायदा होगा। आजमगढ़ में पाँच दिन पहले हुई युवक की हत्या का पुलिस ने खुलासा किया है। एसपी ने बताया कि बहन के एक अन्य युवक से बातचीत से नाराज भाई ने मुंबई से हत्यारे भेजे थे। पुलिस ने तीन आरोपियों को गिरफ्तार किया है, जबकि जिसने हत्यारों को भेजा था उसकी गिरफ्तारी शेष है। निजामाबाद थाना क्षेत्र के त्रिमुहानी मिर्चा गाँव के बाहर पाँच दिन पहले 19 साल के आजम की हत्या को पुलिस ने सुलझा लिया। आजम देर रात एक फोन कॉल आने के बाद घर से निकला था, जिसके बाद घर वापस नहीं लौटा था। परिजनों के फोन मिलाने पर उसका फोन भी ऑफ था। अगले दिन आजम का शव बरामद हुआ। इस मामले का खुलासा करते हुए जिले के एसपी सुधीर कुमार सिंह ने बताया, ये हत्या प्रेम प्रसंग के कारण हुई थी।
तीन चार दिन पहले थाना निजामाबाद क्षेत्र में एक डेड बॉडी मिली थी जंगल में और हत्या का मुकदमा उसमें दर्ज हुआ था। इसका आज अनावरण हुआ है और ये तीन अभियुक्त उसमें पकड़े गए हैं। एक का नाम फैसल है, एक का नाम सैफ है और एक का नाम जुल्कर जुल्कर नैन है। ये इसमें जो मृत्यु का जो कारण है वो ये बात आया है कि ये जो फैसल है, इसका एक दोस्त है जो बम्बई में रहता है, उसकी बहन से जो मृतक था वो वो एक दूसरे लड़के से उसकी बात कराता था, इस बात की रंजिश थी और उसी के कारण ये मर्डर उसने इसे बम्बई से दो दिन पहले यहाँ पर भेजा और इसने ये दो लड़के अरेंज किए और उसका मर्डर कर दिया। इसमें उल्लेखनीय बात यह भी है कि दो दिन बाद वो वो भी बाहर जाने वाला था अपना नौकरी करने, उसी बीच में ये इनके द्वारा किया गया। इनके द्वारा एक लड़की के बहाने उसे बुलवाया गया कि लड़की से मिलवाना है और जंगल में फिर उसका गला घोंटकर गमछे से उसकी हत्या कर दी गई। जिस गमछे से हत्या हुई है वो भी बरामद हो गया है और जो मृतक का मोबाइल था जो इनके पास था वो भी बरामद हो गया है।
सर नाबालिग है क्या इसमें?
और देखिए ये मूछ वाले हैं, अभी इनका डिटर्मिनेशन इंस्पेक्टर साहब ने किया है और सब कम उम्र के लड़के हैं, ये तो नहीं कहा जा सकता नाबालिग है।
किस तरह से सर ट्रैक किया गया इन लोगों को?
देखिए, इसमें एक तो इसने जो फैसल है, जो इसमें मेन अभियुक्त है, इसने इसने ही उसे कॉल करके बुलाया था और लास्ट कॉल इसी की थी। तो सबसे जो महत्वपूर्ण क्लू था वो तो यही था कि ये जो फैसल है, इसने लास्ट में उसे बुलाया और उसके बाद उसका पता नहीं चला। इन्हीं से पूछताछ की गई और पूछताछ के दौरान इसके द्वारा अपना अपराध स्वीकार किया गया और इन दो के नाम बताए गए जिनकी गिरफ्तारी की।
फतेहपुर जिले से दो दिनों से हो रही लगातार बारिश और तेज हवाओं के चलते गाँव में पानी भर गया है। आखिर क्या गाँव में पानी निकालने की कोई जगह नहीं है? क्या कारण है जो पानी का बहाव रुक गया है और घरों में पानी घुसने लगा है, जिससे ग्रामीण परेशान हो उठे? कहीं ना कहीं कोई चूक हुई है जिसका खामियाजा गाँव वालों को भुगतना पड़ रहा है। हालाँकि ग्राम प्रधान ने बड़ी मशक्कत से नाला की तत्काल सफाई कराने तब कहीं जाकर लोगों को समस्या का समाधान मिला।
क्या नाम है भैया आपका?
छेदीलाल पासवान
किस गाँव में रहते हैं?
देवमाई गाँव में।
क्या समस्या है आपको?
साहब हमारे घर पे पानी घुस गया है साहब बहुत दिक्कत में परेशान हैं।
क्या क्या नुकसान हुआ है आपका?
साहब हमारा नुकसान क्या है सब गेहूँ गल्ला सब भीग गया साहब हम बहुत दिक्कत पे हैं।
अच्छा पानी की निकास नहीं हो पा रहा है यहाँ से?
साहब निकास हो रहा है साहब मगर अब ये है कि ये बहुत बड़ा हमारे समस्या बहुत प्रधान जी सफ़ा नाला वाला सब सफ़ा करवा रहे
प्रधान जी सफा करवा रहे हैं।
अच्छा अच्छा।
हैं और हर चीज़ है मगर साहब हमारे घर के अंदर पानी हमारे सब गेहूँ गल्ला भीग गया साहब।
चलिए चलिए। तो प्रधान जी मतलब कि क्या बोले?
हाँ पूरी पूरी मदद कर रहे हैं और पूरी सब देख रेख कर रहे हैं और पूरी जनता की सब सेवा कर रहे हैं और खाने पीने की सब व्यवस्था प्रधान जी कर रहे हैं।
ठीक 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 है। क्या नाम है भैया?
हमारा दिनेश कुमार उर्फ गुरु पासवान।
अच्छा जो ये पानी इतना बह रहा है ये किस कारण बह रहा है?
हमारे यहाँ कच्चा नाला होने के कारण खलवा टोला में जो सिल्ट जम गई है, पिछले पाँच साल से इतनी, इतना ज़्यादा कचरा हो गया है कि उसमें इतनी सिल्ट जम गई कि पानी न निकलने के कारण इतनी ज़्यादा बाढ़ आ गई। फिर भी हम कम से कम तीस पैंतीस आदमी लेके जाकर पूरे नाले की सफाई करवाई और उसको खुद अपना खुद जाके लग कर उसकी पूरी सफाई करवाई हमने।
अच्छा।
अब आके काफ़ी मात्रा में राहत मिली है लोगों के घरों में पानी आके सब अब कम से कम एक एक फुट पानी नीचे उतर गया है।
और खाने पीने की व्यवस्था क्या की रखा हुआ है?
हमने अपने जो भी अब पूरे गाँव की तो मैं व्यवस्था नहीं करा सकता, कम से कम जितनी ज़्यादा से ज़्यादा हमसे हो सकी मैं उनको खाना पानी की व्यवस्था करवा रहा हूँ और किया हूँ, अभी तक कर रहा हूँ।
ठीक ठीक है। क्या नाम है दादी आपका?
कहाँ रहते हैं आप?
वही
क्या समस्या है आपको?
अरे हमारे घर पूरे चुई रहा है सब।
अच्छा।
नाले वाले के घर में पानी भरा है।
नाली वाली के और नाला प्रधान जी सफा करा नहीं अब पानी भीतर भी सब हमारे बाढ़ है पानी।
अच्छा। और कुछ नुकसान वगैरह आपका हुआ है कुछ?
अब गल्ला अल्ला सब है धरा भींज है।
गल्ला
गल्ला सब भींग गया आपको?
भूसा सब देखिए भूसा भी सब भींज गया है।
कच्चा नाला होने के कारण।
अच्छा। और ये नाला निकला है, कच्चा निकला हुआ है?
कच्चा है अब पक्का पक्का करा पक्का नहीं बा।
पक्के कराने की नहीं।
अच्छा तो प्रधान जी मतलब कह रहे हैं पक्का कराने के लिए।
सामने आई है जहाँ पे नाला चौक होने की वजह से पानी घरों में घुस गया है। आप देख सकते हैं तस्वीरों में किस तरह से पानी भरा हुआ है। लोगों को काफी तकलीफों का सामना करना पड़ रहा है। गांव वालों ने खुद नाले की मिलकर सफाई करवाई है। आपको बता दें कि बड़ी मुशक्कत के बाद ग्राम प्रधान ने जब सफाई के आदेश दिए उसके बाद जाकर लोगों की समस्या का समाधान हो सका। किस तरह से लोगों के घरों में पानी भर गया है, सड़कें पूरी नदी जलाशय की तरह दिखाई दे रही है। तस्वीरों में आप देख सकते हैं। इससे एक तरफ उत्तर प्रदेश में बीमारी फैल रही है, डेंगू वायरल फीवर चल रहा है, और दूसरी तरफ इतनी तेज बारिश के बाद जो ये पानी भर गया है, जल जमाव हो गया है, गंदा पानी लोगों के घरों में भर गया है, ये काफी खतरनाक साबित हो सकता है। बीमारी का मौसम है और ये गंदा पानी लोगों को और बीमार कर सकता है। इस बुलेटिन में फिलहाल इतना ही। आप देखते रहिए Prime Tv.